ही जी बाया चाहे, ही तुमची प्रयास प्रवेश NCRT मोडियुल अशना रहा है तर मी NCRT कोण्टे वाच आवे तेपन सांगितले आणि कशा वाच आवे तेपन सांगितले NCRT is our foundation of our preparation बंड 6-12 मंदे जी वास्तो है ते तेला एक्जाक्ली किती टाइम स्पान दिला पाईजे नमस्कार विद्धर तेमित्र आन्नो स्वागते तुम्सा पुना एक्ता प्रया सेस्रिट आफ एक्सेलन्स मंदे माजणा वाहे मोहित सावा काही महेनेर्पुर्वी एक वीडियो आपन बनावला होता अपले यहां यूट्यूब चानल वर यह वीडियो से टाइटल होता NCRT आण यूपीसी तुम्सा बैकी बर्यात लोका नी तो वीडियो बगितला आणि जे विद्धर थी अपले यूपीसी प्रिपरेशन चा पहिले आकिमा स्टार्टिंग फेज मदे आहे तांचे साथी तो वीडियो एक प्रकार चा रामबान उपाया स्थरला है कारन ताचाथ NCRT छी रिलेटेड सगला क्वेरीज जवड़ पास में हंडल करनाचा प्रहतना के लेला है स्टार्टिंग फ्रों थी का वाच आवे ताचा थिए विद प्रूफ तुम्हाला सागनाचा परहतना के लाहे कि NCRT थी फॉम्चे परदेटीने महत्वाचे धर देल तुम्चे प्रिल्ण साथी तुमचे उपीसी मेंस प्रेशन साथी मी विट एग्जम्पल्स मंझे प्रिलिम से, MCQs, में सा प्रश्ण और NCRT चा त्या भूख मदल त्या सब्जेक्ट मदल ते रेफरेंस याचा सकत तुमा लाती थे उधारण दिले लिये तो ये जो relationship है, first, let's establish this relationship of NCRT and UPSC बहुत बार कहा जाता है, आपने भी आपकी जर्नी में बहुत बार सुना होगा कि Sir, you have to refer the NCRTs for, if you are starting the preparation of your UPSC if you are starting for giving the, or if you are thinking of giving the attempt of 2024-2025 तो NCRT से शुरू कीजे, ये एक आपका base prepare करेंगी लेकिन NCRT से शुरू करना क्यों जरूरी है, इसका importance बताने के लिए first point मैंने यहाँ पर यही discussion के लिया है, कि that let's establish the relation between UPSC and NCRT, तो relation establish करना है या ने, इसका मतलब बिलकुल same है या फिर simple है, कि Sir, prelims में कितना weightage है NCRTs का, और mains जो है UPSC की उसमें कितना weightage है, तो यहाँ पर मैं example के साथ आपको पता हूंगा, कि why we need to read the NCRTs, that is our first point of discussion today, तो the very simple answer of this, I would say, यहाँ पर कोई भी surprises नहीं है, the very simple answer of this question is to get the marks, definitely हमें marks चाहिए, या फिर marks लाने है, इसके लिए हमें NCRTs पढ़नी है, तो I will show you the proof also, in UPSC prelims also, you have the importance or weightage of NCRTs, 15 to 20%, 15 to 20% is the weightage of NCRT, कि अगर आप directly और indirectly भी calculate किये, तो अलग-अलग subjects में 15-20% NCRT का prelims में definitely weightage है, और in the UPSC mains also, there is a question comes, always there are questions in different subjects, GS के subject के बारे में बात कर रहा हूं, 1, 2, 3, 4, कि directly तो question नहीं आएंगे, लेकिन, you will get the opinion, या फिर आपका एक opinion frame करने के लिए NCRT आपकी काफी मदद करेगी, ये भी मैं example के साथ यहां पर बताऊंगा, so let's take the prelim वाला example first, ये एक question है, और जो कोई भी question में यहां पर discuss कर रहा हूं, वो सारे latest questions है, okay, यहां पर कोई भी मैं 1990 या फिर 10-15 साल कुराना question नहीं ले रहा हूं, you can check the question from the internet, okay, ये latest UPSC का question है, तो एक biogeochemical cycle के बारे में पूझा है, specific nutrient के बारे में, कि कौन से nutrient के लिए weathering of rock is the main source in a biogeochemical cycle, okay, वैसे तो ये question आप environment में भी डाल सकते हो, या फिर ये question आप geography में भी डाल सकते हो, but here we don't have to discuss the question as such, but let's see, यहां इस question का reference हमें कहां मिलता है, I have given you the reference, class 12 वाली जो biology की NCRT है, उसमे chapter 14 अगर आप देखोगे, page number 254, I have given with the page number, ecosystem वाला जो chapter है, तो उसमें अगर ये पैरा आप पढ़ोगे, जो मैंने highlighted पैरा दिया है, ये अगर पैरा आप पढ़ोगे, you can pause this video, यहां पर हम लोग question नहीं discuss कर रहे हैं, I am just telling you the importance, इसलिए you can pause the video, you can read the पैरा and you can decide yourself, okay, तो यहां पर ये पैरा अगर आप system या फिर environment के बार में, दूसरा एक history का question ले लेते हैं, कि यहां पर medieval India का कुछ हमें पूछा है, कि in terms of size, correct sequence in ascending order लगाना है, कुछ ऐसे areas या फिर सुबा पर गणा या फिर सरकार ऐसे areas के बार में पूछा गया है and that is, उसका ascending order in terms of size हमें लगाना है, तो if you see the themes वाला NCRT, जो class 12 का NCRT है, history के जो themes वाल NCRT है, new NCRT के बार में बात कर रहा हूं, history के, तो उसमें themes part 2 जो है, यह जो यहां पर मैंने दिखाया है, तो इसमें chapter 4, page number 218, तो यह अगर paragraph आप पढ़ोगे, जो मैं teach किता है, उसकी बाते, and why it is importance, I hope you got the importance, okay, तो let's move on to the mains वाला part, कि sir, mains में कहां देखने को मिलता है, so see, latest mains के बारे में discussion करूंगा, 2022, जो अभी हाल फिलाल में ही mains हुई है, तो उसका GS paper 1, अगर देखोगे आप question, mention the significance of straits and isthmus in international trade, तो geography का question है, straight or isthmus के बारे में पूचा है, तो ये conceptual part है, definitely ये straight or isthmus के बारे में आप reference book में भी पढ़ोगे, लेकिन इसका relation in the international trade, या फिर importance या significance in international trade, ये specific relation यहाँ पर establish करने के लिए कहा गया है, and the question is of 250 words या फिर 15 mark, तो important question है, तो ये आपको कहा मिल सकता था, तो see, class 6th की NCRT है, the earth and our habitat, बहुत बार बच्चे कहते हैं कि sir, do we have to read the NCRTs from class 6, तो ये अगला point वो देखेंगे कि कौन-कौन से NCRTs पढ़ने है, लेकिन class 6 से पढ़ने की जरूरत है क्या, तो definitely कुछ subject की NCRTs ऐसी है, कि आपको class 6 से पढ़ने की 100% जरूरत है, तो देखें, यहाँ पर वापस question पर आते है, straight and isthmus, यहाँ पर दिया गया है, class 6 की NCRT, अगर आप chapter नमर 6 देखोगे, तो यहाँ पर दिया है, isthmus के बारे में, यहाँ पर दिया है straight के बारे में, तो ये relation आप establish करके, यहाँ पर definitely international trade के बारे में, आप कुछ ना कुछ तो लिख सकते थे, अगर आपने यह 6 की NCRT पढ़ी होती तो, okay, with the map, and if you could include this map in your answer, then definitely it is a plus point, okay, तो आधा या एक mark आपको ज्यादा definitely मिल सकता था, तो this little thing create a difference in your answer rating also, as well, okay, so यह mains में भी importance है, I can go on giving you the examples, okay, ऐसे बहुत सरे examples में दे सकता हूँ, लेकिन यह examples के लिए, I think, I have two, मैंने point prove कर दिया है आपको कि importance means और prelims दोनों में है NCRT का, so please don't skip the NCRTs, okay, और क्या-क्या चीज़े हैं, why NCRTs are important from our perspective, तो देखिए, कुछ अलग-अलग भी important points है कि it will develop, NCRTs will develop the basic understanding of the subject, okay, और the topic in that subject, जैसे कि अगर आप directly कुछ reference book पढ़ रहे हो, quality का, right, एक example मैंने यहाँ पे लिया है कि quality का reference book पढ़ते हुए अगर आपको basic concept, जो preamble में words दिये गया है, जैसे कि justice है, fraternity है, integrity है, okay, brotherhood है, तो यह कुछ चीजे हैं, जो वहाँ पे explain नहीं की गई है, जो कोई भी reference book अगर आप पढ़ रहे हो, quality का एक example ले रहा हूँ, जैसे कि मैंने यहाँ पे secularism का example लिया है, तो what is secularism वो तो दिया गया है, लेकिन what is the difference between western secularism and Indian secularism, तो यह basic चीजे, basic concept आपको NCIT में पढ़ने को मिलेगी, and that's why NCITs are important, because UPSC Prelude में अगर आप देखोगे, तो quality या फिर ऐसे जो subject है, जो conceptual होते हैं, उन में से UPSC बार-बार आपको basic पे stick कर रहा है, हम लोग advance पढ़ने की कोशिश करते हैं, लेकिन वो बार-बार basic पे hit करते हैं, तो definitely, if you have to understand the basic concept, economic की भी concept हो सकती है, communism क्या हो गया, socialism क्या हो गया, capitalism क्या हो गया, तो इसके लिए आपको NCITs पढ़ना बहुत जरूरी है, क्योंकि reference book में, it is kind of assumed that आपको यह सारी basic concept पता है, और उसके साथ जो analytical concept है, वो पढ़ा ही जाती है, या फिर वो उसमें ज्यादा आच्छी तरीके से दी गई है, okay, तो if you need to clear your basics, go with the NCITs first, okay, then NCITs की language, छोटे-छोटे यह benefits और भी है, कि language lucid है कि सर smooth flow है, तो lucid और smooth flow होने की वज़े से, it will give the confidence in the difficult subject, okay, or the topic, कोई भी थोड़ा subject difficult हो, when you are at the starting stage of your preparation, UPSC journey, अब गर आप start कर रहे हो, अभी, तो definitely क्या होगा, कि यह NCITs आपको एक confidence देंगी, जैसे कि अगर directly reference book आप पढ़ोगे, तो लक्षमिकान पढ़ने में ही 2-3 मैने आपके लग जाएंगे, तो यह, अगर टाइम आपको reduce करना है, तो go with the NCITs first, okay, क्योंकि NCITs के 6th और 12th class तकी वो NCITs है, तो language उन बच्चों की level की दी गई है, इसलिए हम लोगों को क्या होता है, कि पढ़ने में थोड़ा आसानी होती है, और उसकी वज़े से हम लोग ज्यादा confident feel करते हैं, okay, so and that confidence is required or that confidence is needed at the start of our preparation, ठीक है, तो it will again inculcate the habit of speed reading, okay, and increase the grasping of hours, okay, यह भी चीज़ हो सकती है, and then it will give the grip of the basic concept which probably missed in the reference book, जैसे कि मैंने अभी कहा, यह पहले point में ही कहा कि आपको, कि probably जो basic concept होती है, वो reference book में miss हो सकती है, तो वो concept आपको यहां से अच्छी तरीके से पढ़ने को मिल सकती है, तो that's why these are the importance, important factors definitely that we should consider while going to the NCRTs, okay, NCRTs के बिल्कुल भी नहीं करने है, okay, sir, यह importance की बात तो हो गई, that why we should need, we should read the NCRTs, यह बात तो clear है, I hope आप सबको भी clear है, now moving on to the next question, तो यह सब clear होने के बाद अगला सवाल, sir, हमारा आता है, then ठीक है, sir, समझ गए, कि NCRTs importance है, तो फिर कौन सी NCRTs पढ़ने है, sir, हमको, at least, अगर हम listening भी देखे NCRTs की, तो we have 40 plus, 40 plus NCRTs, 6 to 12 subject, quality, history, geography, economy, science, अगर ऐसे करे, calculation, तो 40 plus NCRTs हमें पढ़ने पढ़ती है, तो is it actually required to read all the 40 plus NCRTs, the answer is very much no, then, sir, फिर कौन सी NCRTs पढ़नी ज़रूरी है, तो let's see, कौन कौन सी NCRTs पढ़नी है, okay, तो हम लोग subject-wise देखेंगे यहां पर, कि कौन कौन सी NCRTs हमें पढ़ने की ज्यादा जरूरत है, okay, जितनी NCRTs में यहां पर discuss करूँगा, I'll tell you the importance of those NCRTs also, और अगर आप, आपके preparation के कौन सी stage पढ़ने है, if you are just a fresher, starting right now, the journey of your UPSC, 24-25 आप अगर attempt दे रहे हो, या फिर अगर आप veteran हो, या फिर intermediary stage पढ़ने हो, definitely एक category की जाती है, NCRTs भी, that is, new NCRTs and old NCRTs, okay, तो sir, कौनसी NCRTs ज्यादा आच्छे हैं refer करने के लिए, तो मैं यहां पर आपको specifically बताऊंगा, एक भेग discussion चलता है, कि sir, old NCRTs पढ़ लीजे या फिर new NCRTs पढ़ लीजे, तो मैं आपको यहां पर specifically बताने की कोशिश करूँगा, मैं मेरा जो focus है, वो ज्यादा से ज्यादा new NCRTs पर है, लेकिन old NCRTs भी आपको कौनसी पढ़नी है, वो भी मैं यहां पर बताऊंगा, तो कहा जाता है tentatively कि 6 to 12 आपको यह new NCRTs सारी पढ़नी है, लेकिन यहां पर अगर आप 9th, 10th और 11th यह new NCRTs की बात कर रहा हूँ, 6th class to 12th class, इसमें अगर आप 9th class, 10th class और 11th class की NCRTs स्किप करना चाहते हो, तो definitely आप स्किप कर सकते हो, लेकिन इसके बदले आपको old NCRTs पढ़नी है, तो old NCRTs जो अभी बहुत सारे publication ने भी publish की है, तो वो भी आप ले सकते हो, अगर आपको old NCRTs अविलेबल नहीं हो सकती है, जैसे कि ancient के लिए R.S. Sharma हो गई, then medieval के लिए Satish Chandra हो गई, और फिर modern के लिए Bipin Chandra हो गई, या फिर modern के लिए आप spectrum भी ले सकते हो, और world district के लिए अर्जुन्दे हो गई, तो ये 4 NCRTs अगर आप पढ़ रहे हो, which are old NCRTs, so you can directly skip this 9, 10th और 11th वाला new NCRTs, I hope the point is clear here, आपको कौनसी new और कौनसी old पढ़नी है, वो मैं यहाँ पर बता रहा है, तो let's see, ये कुछ new NCRTs के photograph में यहाँ पर आपको दिये है, ये सारी new NCRTs हैं, अगर आपको ये नहीं पढ़नी है, तो बस ये 3 skip कीजिए, और old NCRTs पढ़नी है, लेकिन 6, 7, 8, ये 3 आपको new ही पढ़नी है, और फिर directly you can jump to 12, 6, 7, 8, and then 12 वाला NCRTs, कि अगर आप वो old वाली 4 पढ़ रहा है, तो ठीक है, तो ये हो गई हिस्ट्री की कुछ NCRTs, तो इसके बाद फिर एक fine arts की भी NCRTs आती है, 11th class की, तो definitely you have to read that fine art वाला NCRTs, 11th class का जो मैंने कहा, art and culture के लिए, ठीक है, 12th class का जो fine art वाला, 12th class का जो part 2 fine art वाला है, वो NCRTs आपको नहीं बढ़नी है, 11th class की part 1 fine art वाली NCRTs आपको पढ़नी है, for the art and culture वाला part, तो I hope you got the answer कि history के बारे में क्या है, या फिर कौन-कौन सी NCRTs हमको cover करनी है, quality के बारे में देखेंगे, कि sir, quality के बारे में कहा जाता है, यह एक चीज यहां पर बताना रहे गया, कि history के बारे में, कि अगर आप veteran हो, यह सारी चीज़े मैंने बताई अभी history के बारे में, those who are starting their preparation, अगर आप veteran हो, and if you are reading spectrum, या फिर अलग-अलग कुछ आप पढ़ रहे हो, या फिर अलग-अलग reference book से ही, आप ancient, medieval, यह सारी चीज़े पढ़ रहे हो, art and culture पढ़ रहे हो, तो I would say, you should go for 9, 10th and 11th वाला old NCRT, वो at least पढ़ लीजे, यह आप लोगों ने script किया, तो भी चलेगा, ओके, ठीक है, let's move to the quality वाला part, तो if you are starting your UPSC journey, तो I would suggest कि quality के लिए, यह सारी NCRTs आपको पढ़नी है, बहुत ज़्यादा difficult नहीं है, कि अगर आप यहां से शुरू करोगे, यह suppose, आप class 9 की NCRT है, class 10 की NCRT है, और quality, you don't have to start from the class 6th, फॉर्स टीक, ठीक है, आपको class 9 से start करना है, यह class 9 की NCRT है, class 10 की NCRT है, class 11 की NCRT है, यह आप definitely पढ़ोगे, कि अगर आप, आपकी UPSC की journey अभी start कर रहे हो, तो ठीक है, यह बढ़ना बहुत ही ज़रूरी है, और फिर आगे जाते हैं, quality के, class 11 वाली Indian Constitution at work, ओके, so this is the most important NCRT, जो मैंने अभी शुरू में कहा आपको कुछ देर पहले, कि basic concept वगेरा जो चीजे हैं, that all are given in this NCRT, तो this NCRT is most important from the quality perspective, अगर आप veteran हो, अगर आप fresher हो, तो मैंने कहा आपको शुरू से पढ़िए, class 9 से 12 तक की quality की NCRT कभर कीजिए, लेकिन अगर आप veteran हो, या फिर intermediate stage पे हो, तो you must read, और अपने अगर नहीं पढ़े होगी, तो you must read the NCRT, ये skip बिल्कुल भी नहीं करनी है, आप कौन से भी stage की preparation में आपकी हो, and then for the other people, या फिर those who are starting their preparation, they can read this also, इससे क्या होगा, कि सी politics since independence, तो आप अगर कहोगी कि सर, since independence के बारे में हम लोग कुछ class की notes बगेरा पढ़ सकते हैं, तो definitely you can go with that, but यहाँ पर कुछ basic चीजे हैं, कुछ boxes दिये होते हैं, वो अगर उसमें directly question reflect हो सकता है, जैसे मैंने आपको शुरू शुरू में question के बारे में कहा, तो यहाँ तक आपको quality की NCITs पढ़ने हैं, from 9th to 12th, and the very important NCIT is this one, I hope you got the NCITs of quality, right, so let's move to the other subject, geography, history के बाद अगर मैं कहना चाहूंगा, कोई important subject है, NCITs के perspective में, तो that is your geography वाला part, जैसे कि मैंने अभी आपको question दिखाया था, 6th की geography में से directly, वो question हम लोग refer कर सकते थे, means का, okay, तो इसी लिए, geography की NCIT हमें 6th to 12th पढ़नी ही है, इसको अगर आपने अच्छी तरीके से पढ़ लिया, तो you don't have to go, यह NCITs इतनी अच्छी तरीके से दी गई है, कि आपको दूसरा कोई भी reference book पढ़ने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है, अलग-अलग reference book होते हैं, जो बहुत ज्यादा थोड़े बलकी भी होते हैं, या फिर बहुत ज्यादा थोड़े difficult भी होते हैं, लेकिन यह अगर आप पढ़ने की कोशिश करोगे, तो definitely you don't need any kind of reference book, at least for the prelims, और mains की लिए भी, तो 6-12 करना है, जो स्टार्ट कर रहे हैं अपना preparation, वैसे ही category करेंगे, जो स्टार्ट कर रहे हैं, उनको यह 6-12 पढ़ना है, यह 6 की NCIT हो गई, 7th, 8 की NCIT हो गई, वैटरंस के बारे में भी बताऊंगा, फिर यह आपकी हो गई, Class 9 की NCIT, यह आपकी हो गई, Class 10 की Geography की NCIT, and then this is the most important, तो जो वैटरंस हैं, उनके लिए directly, अगर आप यह पढ़ सकते हो, तो please go with this, do not skip this NCIT, Fundamentals of Physical Geography, 11th वाला, यह वैटरंस के लिए, this is most important NCIT, ओके, then let's move to the 11th वाला, पार्ट 2, यह फिजिकल एन्वार्मेंट, यह second important NCIT है, वैटरंस के लिए, ठीक है, तो यह दो NCIT हैं, कि जो आपको definitely पढ़नी है, if you are in your intermediary stage, in your intermediary stage of a UPSC journey, और या फिर आप अगर veteran हो, तो definitely you should go with this, और यह fundamentals of human geography, यह भी तीसरी important NCIT है, ओके, and veterans can skip this, इंडिया और पीपल यह आपने नहीं किया, तो भी चलेगा, लेकिन for the fresher, you have to read 6-12 वाला NCIT, ज्यादा time नहीं लगेगा, अगर आप 6th की book भी देखोगे, तो वो 6th class के लिए बनाई है, तो please don't take that much load, कि sir, 6-12 तो बहुत ज्यादा हो जाएगा, geography हो या फिर history हो, so 6th की NCIT आपको, अगर आप fresher भी हो, तो आपको खतम करने में, at least, ज्यादा से ज्यादा, at the max 2 दिन लगेंगे, उससे ज्यादा नहीं लगेगा, so don't get afraid by the number, और don't get afraid by these pictures, कि sir, कितनी सारी NCIT पढ़नी है, ये बहुत अच्छी तरीके से, कम समय में cover हो सकती है, okay, I'll tell you that also, कि कैसे पढ़ना है, how to rate these NCITs, I'll tell you in the next point, okay, तो ये हो गई, जोग्रफी वाली NCITs, ये तीन मैंने कहा कि, veterans के लिए important है, class 11 की 2 और class 12 की 1, right, so these are the important NCITs, then go to the economy, again, economy section में, आपको 6th class से NCIT बिल्कुल भी पढ़नी नहीं है, that is not that much important, okay, अगर आप pressure भी हो, और veteran हो तो बिल्कुल भी नहीं पढ़नी है, directly jump to class 9 वाला NCIT, 9th से शुरू करेंगे, ठीक है, 9th to 12, तो 9th to 12 में भी सारी NCITs नहीं पढ़नी है, जहां आप जितनी NCITs में इन हैं, यहां पे दिखाईए आपको, उतनी NCITs आपको cover करनी है, यह याद रखिएगा, 9th की NCIT है, जो veteran है, उनको यह पढ़नी ज़रूरी है, तो यह आप दिल्कुल भी पढ़िए, यह अगर आपने skip की, तो चल सकता है, लेकिन यह definitely पढ़ने की ज़रूरत है, class 11 की NCIT, और class 12 की, दो NCITs हैं आपको, कि micro economy भी है, यहां पे macro economy दिया गया है, micro economy की भी NCRT है, तो you don't have to, nobody has to read this micro economy वाला NCRT, YouTube पे आपको बहुत सारे वीडियोज मिल जाएंगे, रुणाल सर के भी वीडियोज है, कि micro economy के वीडियोज आप देख सकते हों, तो एक 20-25 मिनिट का वीडियो, उससे वो cover हो जाएंगी, सारी concepts, वो आप पढ़ने भी जाओगे, तो वो बहुत ज्यादा difficult हो जाएगा, micro economy क्योंकि हमारा वो base नहीं होता है, तो people who are graduated from the economics or commerce background, they can go and read it, if they are having interest in that subject, but I won't recommend this micro economy वाला NCRT 12 वाला, तो यहाँ पे जो दिये गए हैं, वो NCRTs आपको बस, इतनी ही NCRTs economic की पढ़नी है, if you are a veteran, you have to read this and this NCRT, these two NCRTs you have to read, और अगर आप fresher हो, तो यहाँ से start कीजिए, 9 to 12, यह 4 NCRTs cover करने की कोशिश कीजिए, ठीक है, and then move on to the science वाला पार्ट, जो सारे humanities के बच्चे होते हैं, उनको यह confusion होता है, अगर आप मेडिकल बैगराउंड से भी हो, तो एक बार go through कर लिजिए, यह सारे NCRTs, ज्यादा टाइम आपको तो definitely नहीं लगेगा, लेकिन एक बार go through करेंगे, तो कुछ basic concept, या फिर कुछ अगर अलब चीज़ें यहाँ पर दिये गई होंगी, जो directly कुछ चीज़ आ सकती है, UPSC Prelims में, तो वो आपको यहाँ पर समझ में आ जाएगी, तो science के लिए भी, अगर आपका non-science background है, या फिर humanities का background है, तो definitely you can consider reading these NCRTs, मैं पहले वापस यह चीज़ कहना चाहूंगा, कि अगर आप non-science background के हो, तो you can consider reading these NCRTs, यह तो बहुत आसानी से cover हो सकती है, कि अगर आप start कर रहे हों तो, class 8, class 9, और class 10 की NCRT, इसमें कुछ basic चीज़े दी गई है, जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हों, कि nucleus क्या होता है, cell क्या होता है, cell का structure क्या होता है, यह सारी चीज़े, DNA, RNA क्या होता है, तो कुछ basic चीज़े यहाँ पर दी गई है, heart का functioning कैसे होता है, veins क्या होती है, artilleries क्या होती है, यह basic चीज़े यहाँ पर दीए गई है, ज्यादा focus biology पर कीज़े, physics और chemistry पर ज्यादा focus नहीं किया, तो भी चल सकता है, जो environment के बारे में बात करते हैं, वो ज्यादा important है, तो यह आपको अखिर के चार चाप्टर, तो यह आपको पढ़ने बहुत ज़रूरी है, तो please go through this NCRT, even if you are from the science background, और अगर आप non-science background से हैं, तो आपको यह सारी चीज़े पढ़नी हैं, यह fast cover कर सकते हैं वहाँ, non-science background से हैं, लेकिन science में इंटरस्ट हैं, या फिर सर्फ स्कूल में हम लोगों ने तो पढ़ा ही है, what is heart, how heart works, या फिर यह सारी चीज़े, तो अभी पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, तो you can go through these NCRTs in a very quick manner, but try to cover this NCRT thoroughly, इसके जो आखिर के चार चार चाप्टर है, जो environment पर focus करते हैं, cover that part also, तो I hope I am all clear with the list of NCRTs, that which NCRTs we have to refer here, अगर यह कुछ समझाने के बाद भी अगर आपको कुछ doubts होंगे, so definitely you can comment your doubts in the comment section, I will personally answer those comments, let's see कि एक list clear होने के बाद, फिर आगे जाते हैं, कि sir what about other books, बहुत सारे subject है कि अगर हम NCRT के website पे जाएंगे, तो कुछ दूसरे subject भी है, जैसे कि management हो गया, statistics हो गया, sociology हो गया, psychology हो गया, तो यह subjects के NCRTs हैं, वो पढ़ने की हमें जरूरत है, कि नहीं, तो I would recommend कि बिल्कुल भी जरूरत नहीं है, हाँ, यह basic अगर NCRTs आपके पढ़के हो गया, तो उसके बाद आप जा सकते हो, कुछ sociology के NCRTs हैं, अगर आपका psychology, statistics, management, अगर यह आपके optional subject है, then you can refer to those NCRTs, लेकिन sociology आपका optional भी नहीं है, फिर भी आपको sociology की एक NCRT, जो है, वो पढ़ने की जरूरत है, जो sociology की class 12th की NCRT है, पहले मैं बता दे रहा हूँ, कि priority, जो मैंने अभी बताया, उन सारी NCRTs को first है, and then this comes to last वाला part, तो sociology की class 12th वाली, जो social change की NCRT है, वो बस आप पढ़ सकते हो, क्योंकि वो आपको, GS paper 1, जो sociology वाला part है, उसमें बहुत help करेगी, एक basic understanding create करने के लिए, वो NCRT आपको help करेगी, तो बस उतनी NCRT कीजिए, बाकि psychology, statistics, business management, NCRTs करने की आपको बिल्कुल भी जरूरत नहीं है, I hope you are very much now crystal clear, with the listing of NCRTs, कौन सी NCRTs हमको पढ़नी है, let's go then, now, मतलब क्या है कि sir, हम लोग जैसे conventional books पढ़ते हैं, वैसी पढ़नी है, या फिर कुछ अलग techniques वहाँ पर utilize करनी है, तो मैं definitely एक दो-तीन चीज़े कहूंगा, और it is not compulsory कि जैसे मैं बता रहा हूं, वैसे ही आपको पढ़ना है, आप अपनी तरीके से अपनी कोई technique होगी, तो वो definitely use कर सकते हो, the purpose here is, you have to quickly cover up the NCRT, and you have to retain what is maximum is there in the NCRTs, तो क्या कर सकते हैं हम लोग, कि basically NCRTs जो पढ़नी है, वो subject-wise पढ़नी है, class-wise नहीं पढ़नी है, जैसे कि मैंने आपको listing अभी दी, मैंने subject-wise listing दी है, आपको class-wise listing नहीं दी है, history, quality, economy, geography, तो वैसे ही आपको subject-wise पढ़नी है, please don't forget this thing, class-wise नहीं पढ़नी है, focus on the overall index of the book, यह important point है, कि पहले NCRT जब आप लोगे, तो पहले आप index को glass-through कीजे, index को glass-through करने के बाद, आपको एक flow समझ में आएगा, इसमें क्या-क्या चीजे दी गई है, क्या-क्या पढ़ने की ज़रूरत है, and then when you start reading with the chapters, तो पहला chapter अगबर आप जैसे पढ़ोगे, तो focus on the headings of the chapters, जो कोई भी headings या subheadings उस chapter में दी गई है, वो पढ़ने की कोशिश कीज़े पहले, तो that will give you the bird's eye view of that particular topic, या फिर that particular chapter, so it will give you more understanding of that particular concept, तो bird's eye view लेने के लिए chapters के heading जरूर पढ़िएगा पहले, directly chapter page to page पढ़ने से पहले, and then you have to prepare your notes, notes कैसे बनानी है, उसके लिए मैं अलग एक वीडियो यहाँ पर बनाऊँगा, तो वो वीडियो आप refer कर सकते हो, तो एक notes तो definitely आपको बनानी है, जो कोई भी आपको important लगता है, please do not make the note, एक चीज़ यहाँ पर जरूर कहना चाहूँगा, please do not start making your notes in your first reading only, क्योंकि first reading में तो पता ही नहीं होता है कि क्या important है और क्या नहीं, तो अगर आप notes बनाने जाओगे, तो आप एक Xerox सी उसकी NCIT की बना सकते हो, उसमें time भी बहुत जाएगा, और that is what we can say, it is of no use, right, तो दो-तीन reading होने के बाद notes बनाने की कोशिश कीजिए, और एक्सरसाइज गिवन अगर आप कर सकते हो, उसे कोई मार्स मिलने वाल है, बिल्कुल भी नहीं, लेकिन वो एक्सरसाइज ज़रूरी है, कि आपको वो चाप्टर या फिर आपको वो section, वो topic कितना समझ में आया है, आप अगर कितना recall कर सकते हो, या फिर कितनी concept understand हुई है, इसके लिए ये exercise करनी काफी ज़रूरी है, तो वो skip बिल्कुल भी मत कीजिए, just for the sake of covering NCRT नहीं पढ़नी है, हमको ये exercise definitely करनी है, keeping mind is this, अगर दूसरी चीज है, कि आप अगर NCRT देखोगे, तो ऐसे जो chapter एक page भी आ होता है, NCRT का, उसके बाजू में कुछ boxes दिये गए होते हैं, तो वो boxes पे focus करना बिल्कुल भी मत दूली है, ठीक है, तो because those boxes are important, उसमें कुछ important information होती है, that directly reflects into your examination, तो वो boxes पे बिल्कुल भी focus करना है आपको, तो ये चीज़े, how to read the NCRTs में आ सकती है, ये चीज़े कुछ आप focus कीज़े, NCRTs पड़ते हैं वक्त, and the next point goes to, कि sir, how much time should I give for the NCRTs, ये बहुत important सवाल आता है, कि sir, ठीक है, आपने listing तो बता दी, लेकिन या फिर how to read ये भी बता दिया, तो how much time I should spend to read the NCRTs, मैं एक tentative time बताऊंगा, लेकिन ये time is not at all fixed, according to your capability, your grasping power, you can change this timing also, कि अगर आप बिल्कुल भी fresher हो, okay, so according to me, 1 to 1.5 months, okay, एकदम अगर आप fresher हो, and you are just at the start of your preparation, so 1 to 1.5 months are more than enough, to cover all these NCRTs, okay, तो ये 1.5 months से अगर 2 मैने हो गए, तो please don't get panic, कि sir ने बताया था, तो कि डेड़ मैने मैं cover होना चाहिए, लेकिन नहीं हुआ, तो please don't get panic, 10-12 दिन आगे पीछे चल सकते हैं, okay, but please don't unnecessary emphasize, कि sir 4 मैने लग गए, और हम लोग NCRT अभी तक पढ़ रहे हैं, तो 4 मैने तो ऐसे ही निकल गए, तो ये नहीं करना है, इसलिए मैं आपको एक timeline यहां पर दे रहा हूँ, और अगर आप veteran हो, तो इसकी तो कोई बात ही नहीं है, कि अगर आप veteran हो, तो definitely you can cover these NCRT, जो मैंने कहा, कि veteran हो, तो skip करो directly, और वो specific जो मैंने NCRT कहीं है, उसे पर focus कीजिए, और वो cover करके खतम कीजिए, राइट? हाँ वीडियो चा रेफरेंस देनाचे इथे कारणास है, कि वा आच्चा हाँ वीडियो बनावनाचे कारणास है, हाँ त्याच वीडियो चा एक sequel असुशक्तो आसा आपन मनुशक्तो, कारणी याच्चा त्या तो वीडियो बनावनावनां अंतर बर्याच विद्धार थानी आमाला क्वेरीज वीचार ले, मंजे फोन प्रयास चा नंबर थू असेल कि माला ही परस्नली बर्याच विद्धार थानी चा माश्चा जाले होते, कि ठीके सर, तुमी हे सांगित लगी कसा वाचा येचा, काय वाचा येचा, काय नाई वाचा येचा, पन यह चा वर एक काई तरी चे कासला पाईचे, मंजे उधरनार सर, कि आमी वाच्तो है, महे वाच्तान ना, समझा, let's say, कि हिस्ट्री चा NCRT जै, ऐख बब !! 621C Hatis Vah था आई जा, यह मानन ही तुम्ही सांगितला है, पन 621マदे, यह आक्जिटीिर ना, तैला एग्जाक्ली किसी माँ इवह संगितला, तरु तुमीं त्या वीड़ीयो माँ सांगितला, तो टाइमस्मान जभा अक्चुवल हामी स्टार्ट करतो है सबी स्ट्राटर्जी त्यार के लिए कारें तुमाला भाईती है स्ट्राटर्जी ने पूर्ण यूट्यूब हेता फ्लेड़ आहेच अपले आजू आजू आजूला बरेच से स्ट्राटर्जी स्ट बसलेले चेत कि तुमाला भेगोगा स्ट्राटर्जी सांगते चासता पड़ अक्चुवल इंप्लिमेंटेशन ची जवाँ वेड़ आते हैना तेवा मात्र प्रोब्लेम होतो है कि यहां तेवा मात्र फंबल होते है आणि त्या व्लेस अस वाटते कि कोणी तरी आसला पायजे कि जहां मी एक्जीक्यूशन करतो है त्या स्ट्राटर्जी सा स्ट्राटर्जी सा तयार है माजी त्या स्ट्राटर्जी सा जहां मी इंप्लिमेंटेशन कि वाँ एक्जीक्यूशन करतो है त्या वेस माला कोणी तरी supporting hand असला पायजे कि वा कोणी तरी माला guide करना असला पायजे तो आशा यह चा साथी कि वा ही requirement लक्षद घ्योँनाच प्रयास ने आणि प्रयास तुमालामाई इती है कि नेमी student centric काम करतास्ता प्रयास ने तुमचे साथी एक नवीन batch launch के लिए कि अधी basic है प्रयास चा बैचे सिया सगया well advanced आणि content flooded आणि आतीश इंटेंसिव बैचे सस्ता पंड ही बैच जी थोड़ास फॉर्माट यह बैच सा वेगड़ा अपंठे होला है ही जी बैच आहे ही तुमची प्रयास प्रवेश NCRT मोडिल असना रहे जे विद्ध्यार्थी दोन हजर चोवीज कि माँ दोन हजर पंचुईस ची यू यू पीएस सी ट्राय करता है कि माँ जे विद्ध्यार्थी आता है यह उपेशी यूपेशी क्षेत्रात एंट्री करन और तेजे वाक्षे जरी आस तो चालेला असले तेजै आस महतवा आजे इसकत्रीक होना है कारण टेज बेस जर स्किप जाला तर सूपर स्ट्रक्चर तुम्से बांता येतना ही आणि सूपर स्ट्रक्चर स्ट्रॉंग आजी बाता सोथ पहें मनुन एक हैंड वल्डिंग कर यहां चाह साथ ही अमी ही NCRT module launch के लिए आहे तो बगवयात्माग यहां NCRT module से काय काय फीचर से थे तो यहां NCRT module मदे सांगित लग कोण पहली गोष्ट तर जे विद्ध्यार थी 24-25 चा अटेंब देव इच्छी ताए ते विद्ध्यार थी यहां बैच साथी ऐलिजीबल आसनार है कि जे बेसिक पासन प्रिपरेशन सुरुकरू इच्छी ताए तेंच तर यहां बैच मदे काय काय आसनार है तर बेसिक पाच सब् पुड़े तुम्हाला रेफरेंस मोन पन गरजे चे असता पॉलिटी हिस्ट्री जोग्रफी एकनोमी अनि साइन्स अनि यहां प्रत्यक सब्जेक्स ला अपन किती आर्च डेडिकेटेड के लेले आहे असे नहीं है कि NCRAT ही सेपरेट बैच आहे तमक सर सहा महीने ही बैच सा प्रयास चे अनि महनुन लिमिटेड सेशन्स नम्मर अफ सेशन्स की वालीटी चे 22 आर्स हिस्ट्री चे 25 आर्स जोग्रफी चे 20 आर्स एकनोमी चे 13 आर्स आनि साइन्स चे 15 आर्स यहे सेशन कवर करून आपन हे पाचा ही सब्जेक्ट डीटेल इथे डिसकेशन करना रहोत यहां NCRT से मोडिल महदे ओके कसे कवर करना रहोत तेचा बदल चे इते डिसकेशन दिले बगा हे सेशन्स जी आसना रहे तुम्चे अपले प्रयास चा आप वार रेकॉर्डेड फॉर्मेट महदे आसती ओके और अणि आणि आणि अब्यसली हे सगे सेशन्स हे जा तन्चा कड्ना से सेशन गेतले जाती तुम्हाला फैकल्टी से नॉलेज कि माँ फैकल्टी बदल कई अडचर नसेल ऑबिसली यू कान्टाक और तुम्ही प्रयास चे वीडियो जबगू शक्ता है तयचा तुम्हाला फैकल्टी बदल आंधाज यही तत्ते रेकॉर्डेड फार्माट मदे सेशन सस्तिल सगड़े प्रयास चा अप मदे अप ची लिंक वगरे तुम्हाला दिस्क्रिप्शन बॉक्स मदे मिलेज़े तचने तर अब्यूसली सगड़ा शिलाबस कवर केला जहीं मी जवा हे तयार करत हो तो तो मीर टीम ला मंड़ो की बाउस इस नॉत हे रिक्वाइर्मेंट है बरूबर ना मंझे कव्प्लीट कवरेज ऑफ सिलाबस हे काई फीचर असल बाएजेगा इस अब्यूसली नॉत फीचर की बेसिक रिक्वाइर्मेंट है इस पेइंग सम्थिंग तो डेफिनेटली तुम्हाला शिलाबस गवरेज आलास पाईजेग स्वारी टू से पंड हे काई फीचर नहीं है ठीक है एनिवेज कॉंप्रेहेंसिव नोट फॉर इच सब्जेक्ट यस तुम्हाला जेकाई टॉपिक शिकवले जातील आमी स्टांडर्ड एंसी अर्ट तर आपलेकड़े आहेताच ते तुम्ही प्रयास चा वेबसाइट तुम्हाला मेलतील सगया नोट्स त्यवृडिच नोट्स तुम्ही वाचाई ची ए और रिकॉर्डड वीडियोज कराई ची तुम्हाला जेक्ट प्रत्यक शब्जेक्ट चा ओब्यसली पर्सनलाइज गाइडन्स जो एक प्रकारे प्रयास चा फोर्टे आहे कि माँ प्रया त्याचान अंतर जसकी तुम्ही इथे बगु शक्तात याचात NCRT टेस्ट पण आहेद मंजे इथे जर मी तुम्हाला सांगा चे जाले तो प्रत्यक सब्जेक्ट कवर के लिया नंतर मंजे हे जे आपले कोर सब्जेक्ट है कि जे आपले पिलर्स ओफ प्रिपरेशन मतले ज अबजेक्ट वाइज आणि त्या नुचान आँ तुम्हाला टेस्ट दियाएचा है मनजे तुम्ही वीडियो बगा नोट्स वाल चा जा हे नोट्स of प्रवाइड के लिया ले यतिल तेची टेस्ट देया, टेस्ट दिल्या नंतर और अणि हे सगड तुम्ही तुम्ही चा कंफर्ड जोन में तुम्हाला स्पैन पढ़ सांगे, कोर्स डिवरेशन वन फाइफ 50 डेज असेल में जा समढ़ लग, आमी में पूर्ण काय सहा महिने, आट महिने, बारा महिने न्साटी बाचना, सालोना, कि गरत्स पढ़ नाइए तेवरी, जास्तिक जास्त डिवरेशन वन 50 डेज आएए, और त्यां वन 50 डेज हे जास्तिक जास्त है जास्त है, मिसे तुम्हाला मनतुए, त्या चापक्शा कमी वे लो तेमा पूढे कदी जाना, रेफरेंस काडे कदी जाना, आणि एका लेवल नें तर रिपीटेशन ए NCRT माद, हे तुमी जर वाचले आस तिले NCRT ते हम तुमाला महीती असे, तो काय कराईचा, कि एक सब्जेक्ट कम्प्लीट कराईचा, हे मी तुमाला एक्स्प्लेन करतो कि टेस्ट द्याई चाहे 9 टेस्ट, आणि टेस्ट नंतर 1-to-1 डिसकेशन असेल, फाकल्टी सोबत, एक्सपर्ट फाकल्टी सोबत, ते कसा वरक आउट हुए, तैचा बद्दल बोलो यार, कि बगा, आता इथे टेस्ट बदल सांग तुमाला, कि समझा, लेट्स टेक एन ए आता मी कमफटेबल आहे, मी टेस्ट देउ शकतो, प्रयास ओफिसला फोन करा, कि सर माजा यहवड़ा पोर्शन जाले, मी ओफिसला युण टेस्ट देउ शकतो का, डेफिनेटली तुमी देउ चाहता, तुमी तुम्छा कमफर्ट ने देउ शकता, आफ्लाइन ये ता साल, आफ्लाइन टेस्ट देऊ, आफ्लाइन देटा साल, तुमी तुमी फोन करा ओफिसला इथे या टेस्ट देया, तुमी ही हिस्ट्री वन टेस्ट दिली आणि ती लगेच चेक करना साथी सल्यूशन दिला या सगय टेस्ट MCQ-based test नारे, for your information, MCQ-based test, history ची test वन दिली, तुम्हाला करलव, कि लट से की शंबर प्रश्णाची टेस्ट है, regular format अशनारे, 100 question, 100 question ची टेस्ट है, आणि तुम्हाला 100 पाई की, शंबर पाई की, तुम्हाला 40 अच जमले, for that matter, कि सम्जा, तुम्चा performance तुम्चा requirement नुसार ना अचा याले, तुम्हाश छे एक्सपकटेशन उसार ना आला, लगेचे, चाषफी, कि लिए हिस्टी ची अचली ची बस ले curriculum अचिन, हाधी चा ऑपीशम फैक इस झाले तुम्हाला, तुम्हाला अचा वह माले, हमाला 40 अचा परसार दो झाया test तुम्ही queries जाये तुम्ही टेस्ट नंतर लगेथ फैकल्टी शी बोल उन clear करू शकता है तीथे faculty चा чा düş creation आए दो स्टूड़ेंट शेटरी ४ना भी मैं बहले उनको faculty चा Chi-Ch Ti-णा है ज़त फैकल्टी लावाटाधीए कि तुम्ही यी test satisfactory दिले ली आहे तुम्हाला हैंड होल्डिंग के लजाइल प्रत्यक सब्जेक्ट वाइस प्रत्यक सब्जेक्ट चा टेस्ट इसे दिला है सगल सगले विशायंचे 6-12 को है हे मॉड्यूल अपलं अत्ता शुरू होना राहे 20 दिसेंबर पासना अडि मी तिथुन्द समंडल 90 दिवसाथा स्पैन घ्यू यार मैंजे जवल पास मिड मार्च किमा मार्चेंड पर यंत तुम्हें कंप्लीट केला पाईजे जर तुम्हाला 2024 चा अटेंब जाएचा अस हे बरुबर राइट मजे स्वारी 2025 चा फोर साटी हे नाही अब्यसली राइट तुम्ही जर 2025 चा अटेंब जेनारा साल तो 2025 चा विद्धार खननी काय केला पाईजे कि आतब प्रिपेरेशन करा थी टेस्ट मॉडूल कंप्लीट करा अणि तैचा अनंतर मग तुम्ही काय मार प्रेंटजन हे होता सेल तो एप्रिल आणि में यह चात रेफ्रेंस बुक चा थोड़ा बगू शकता रेफ्रेंस बुक सगल जाल कि मग तुम्ही जून पासन रेगुलर कॉंप्रेंसिव बाच कि मां रेगुलर तुम्हा स्टडीज वा हे 2025 साटी तो प्रिपेर करू शकता तो आशा प्रकारे हे NCRT मॉडिल कुरुणर रहन होता है तर यह चे स्टार्टिंग होना रे तुमची आथा जो तुमचा खडीचा प्रशन असतो त्याच्चा फाइनली उत्तर देतो कि स्टार्ट होना रे बैच 20 डिसेंबर ला आणि यहां बैच ची फीज असना रे फक् अब्यस्ली वित रिस्पेक्ट टैक्सें जिकायास दिलते तो है यह बैच चा फार्मेट आए अल्मोस्ट अत्ता अपन डिसेंबर मदे बोलतो है अल्मोस्ट एक साधर अंटा आईशी ते नवध विद्यार थी अल्रेड यहां रेजिस्टर जाले अब्यस्ली आला आपन ल अब्डेट पण केले जाए तो आई होब यहां बैच बदल तुम्हाला महाईती मिला लिया सेल सबी डीटेल कहीं ही शंका यह चा पेक्षा जासतक है तुम्चा आस्तील तो यहां ऑफेस नंबर बर कॉल करा दीथे खाली नंबर दीला चा सेल तुम्हाला आणे तीथे तु पुरुचा सीचर्ण मतें बएबाई